Welcome to Geographia. हम लोग कुछ अर्बन अर्बन ज्योग्राफी के टॉपिक्स देखते हैं। तो हम लोग का आज का टॉपिक होगा urbanisation process in developed and less developed countries. तो समझते हैं URBANISATION क्या होता है। URBANISATION अगर हम लोग इन जनरल बात करें तो ये क्या होता है, एक portion of national population. Urban areas क्या होते हैं या अर्बन अर्बन पॉपुलेशन क्या होती है। अर्बन एरिया या अर्बन पॉपुलेशन वो होती है जहाँ पर क्या होता है कि पोर्शन ऑफ नेशनल पॉपुलेशन किसी अर्बन प्लेसेस में रहती है। तो URBANISATION एक स्पेशल डायमेंशन इसमें इन्वॉल्व होता है जो आउटकम होता है इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल रिवोल्यूशन का। तो URBANISATION एक प्रोसेस है जहाँ पर पॉपुलेशन कंसंट्रेशन किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे बढ़ती जाती है, यहाँ पर डेंसिटी बढ़ती जाती है, लोगों का ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर अलग होता है और अलग टाइप की सोशल कंडीशंस होती हैं। तो इस तरीके से URBANISATION एक सोशल कंडीशन भी है, एक सोशल एक चेंजिंग कंडीशन इन सोसाइटी है जो सोसाइटी के स्ट्रक्चर और उसके नेचर को चेंज करती है। तो URBANISATION को हम लोग दो तरीके से, जो URBANISATION में सोशल लैंडस्केप होता है, URBANISATION के थ्रू जो चेंज होता है वो दो तरीके से चेंज हो सकता है। एक ये हो कि जो अर्बन साइट्स हैं, सिटीज़ हो गया, टाउन्स हो गया, उनका नंबर बढ़ जाए, मल्टीप्लिकेशन ऑफ अर्बन साइट्स, या दूसरा ये हो कि किसी एक पर्टिकुलर साइट में साइज ऑफ द पॉपुलेशन बढ़ जाए, तो उससे भी URBANISATION होता है। तो URBANISATION दो तरीके से होता है, एक तो number of cities, number of towns बढ़ जाए, और दूसरा किसी एक पर्टिकुलर टाउन में नंबर ऑफ पॉपुलेशन रहने वाली बढ़ जाए, तो उसे URBANISATION बोलते हैं। फील्डिंग के हिसाब से, फील्डिंग एक जोग्राफर थे, उनके हिसाब से ये है कि जो URBANISATION होता है it is result of direct relationship between urban system और उसके हिंटरलैंड। तो अर्बन सिस्टम और उसके हिंटरलैंड के में जो इंटरेक्शन होता है that is net net migratory growth के कारण क्या होता है कि जो नेट माइग्रेटरी ग्रोथ होता है अर्बन सिस्टम में फ्रॉम द हिंटरलैंड एरिया, उससे URBANISATION बढ़ता है। तो यहाँ से हिंटरलैंड से क्या होता है, रूरल पॉपुलेशन माइग्रेट करके अर्बन सिस्टम में आती है और उससे क्या होता है, अर्बन अर्बन प्लेस का पॉपुलेशन बढ़ती जाती है, डेंसिटी कम होती जाती है, ओवर टाइम ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर में चेंज आता है और उससे क्या हो जाता है कि जो नया सिस्टम डेवलप होता है ये एक अर्बन सिस्टम के फॉर्म में डेवलप होता है। तो फील्डिंग के हिसाब से ये होता है, फील्डिंग हिसाब फील्डिंग का कहना है कि जो URBANISATION होता है it is result of the direct relationship between urban system and hinterland, resulting into the further association between rate of net migratory growth of settlement and size of the urban centre. तो URBANISATION को दो लेवल की दो लेवल की स्टडी किया जाता है। एक माइक्रो लेवल स्टडी जिसमें हम लोग सिटी की स्टडी करते हैं, उसके अर्बन अफेयर की स्टडी करते हैं, और दूसरा माइक्रो लेवल स्टडी जिसमें क्या किया जाता है, इसमें इंटर रिलेटेड फिनोमिना, URBANISATION को में death rate, birth death rate कैसे अफेक्ट करता है, बर्थ रेट कैसे अफेक्ट करता है, नेट माइग्रेशन कैसे अफेक्ट करता है, और फिर पॉपुलेशन पॉलिसी, पॉपुलेशन गवर्नेंस, ये सब चीज़ों को देखा जाता है URBANISATION में।
तो मीनिंग समझते हैं कि URBANISATION होता क्या है। Urbanization is a content of the social science. तो URBANISATION एक सोशल साइंस का भी टॉपिक है और इसलिए इसको इंटरप्रेट करने के लिए डिफरेंट सोशोलॉजिकल थ्योरी और डिफरेंट अप्रोचेस से डील किया जाता है। तो चार मेजर अप्रोच हैं जिनसे हम लोग URBANISATION को डील करते हैं। एक तो Behavioural अप्रोच हो गया, दूसरा structural अप्रोच हो गया, तीसरा demographic अप्रोच हो गया और चौथा जो अप्रोच है वो Geographical अप्रोच है। तो Behavioural अप्रोच देखते हैं। तो Behavioural अप्रोच जनरली सोशोलॉजिस्ट और साइकोलॉजिस्ट के द्वारा प्रपाउंड किया गया है। इसमें जो इंपॉर्टेंट वर्क है जो Behavioural अप्रोच अडॉप्ट करता है URBANISATION को डील करने के लिए, ये है लुइस वर्थ का। लुइस वर्थ ने लिखा था urbanism a way of life. तो उनके हिसाब से ये होता है कि हम लोग अभी जो URBANISATION को सर्टेन कंडीशन पे कि वहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी होगी, वहाँ का ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर ये होगा, इतने परसेंट लोग इंडस्ट्रियल सेक्टर में एम्प्लॉयड होंगे, जहाँ पर मोर देन सेवेंटी परसेंट लोग इंडस्ट्रियल सेक्टर में इन्वॉल्व होते हैं। ये कुछ क्वांटिटेटिव पैरामीटर्स के बेसिस पे हम लोग अभी क्या करते हैं, URBANISATION को फैक्टर इन करते हैं कि URBANISATION क्या है और कैसे URBANISATION होता है। लेकिन इनका ये मानना है कि जो हम लोग अभी सर्टेन डायमेंशंस यूज़ करते हैं मेजर करने के लिए वो सफिशिएंट नहीं है for the holistic study of the cities. तो हम लोग को we need, we need to study based on behaviour of the social group. Rather अगर एक अर्बन प्लेस की URBANISATION की स्टडी करना है तो जो अर्बन प्लेसेस पर रहने वाले पीपल हैं उनके बिहेवियर और उनके Behavioural पैटर्न, उनके प्रेफरेंसेस, उनके, उनकी साइकी की स्टडी किया जाए तो वो अलग बताता है। और ये इनकी साइकी और रूरल एरियाज की साइकी में डिफरेंसेस होता है। इसलिए अगर हम लोगों को क्लियर बहुत, बहुत क्लियरली समझना है कि अर्बन प्लेसेस और रूरल प्लेसेस में डिफरेंस क्या होता है, तो हम लोग को सोशल ग्रुप के बिहेवियर की स्टडी करनी पड़ेगी। और ये बिहेवियर क्या होते हैं, ओवर द टाइम चेंज होते रहते हैं और इंडिविजुअल जो बिहेव करता है टाइम एंड स्पेस में काफ़ी चेंजेज आता है। तो और हमको, हम लोग को स्टडी करना चाहिए कुछ ऐसे फैक्टर्स जो इन्फ्लुएंस करते हैं ह्यूमन बिहेवियर को। तो हम देखते हैं कौन-कौन से फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं ह्यूमन बिहेवियर को। पहला साइज इन्फ्लुएंस करता है ह्यूमन बिहेवियर को। तो साइज मीन्स ये होता है कि साइज मीन्स की relationship between different members of city. एक सिटी में जितने लोग हैं तो उस, उसकी साइज़ मैटर करती है। अगर बहुत बड़ा सिटी है, अगर बड़ा सिटी है, बिग साइज का सिटी है, तो लोग बहुत सेग्रीगेटेड होते हैं, मतलब लोगों के बीच में सेग्रीगेशन होता है, इतना ज़्यादा इजी इंटरेक्शन नहीं होता है। और जो इंटरेक्शन भी होता है वो, वो इम्पर्सनल होता है, रिलेशनशिप जो होते हैं वो इम्पर्सनल होते हैं। और तो ऐसे सिटीज़ में जो बहुत बड़े, बहुत बड़े सिटीज़ होते हैं वहाँ पर क्या होता है, कंपटीशन ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू कॉम्प्लीमेंटरिटी या कोऑपरेशन। तो ये साइज़ होता है, इन्फ्लुएंस करता है। और तो साइज़ ये भी करता है कि जो सिटी लाइफ होती है, जो ऐसे केसेस में क्या होती है, जो बड़ी बड़ी सिटीज़ होती हैं उसमें क्या होता है कि जो सिटी लाइफ होती है वो एनामो, एनॉमी, एनॉमी लीड करती है। एनॉमी मीन्स होता है कि one is lost in the crowd. तो पूरी तरीके से आप अपने हैं और क्राउड में आपको कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, आपको कोई आइडेंटिटी नहीं होती है, आप पूरी तरीके से क्राउड में लॉस्ट हो चुके होते हैं। फिर दूसरा जो फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करता है डेंसिटी। जहाँ पर हाई डेंसिटी पाई जाती है वहाँ पर ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट देखा जाता है, रिच और पुअर के बीच का गैप ज़्यादा होता है। और यहाँ पर क्या होता है, म्यूचुअल एक्सप्लॉयटेशन होता है। हमेशा रिच क्या होते हैं, पुअर को एक्सप्लॉयट करते हैं। कोई हम, और थर्ड जो फैक्टर होता है जो इन्फ्लुएंस करता है वो diversification. Too many different type of the people coming and living. तो एक सिटी में क्या होता है, बहुत डिफरेंट टाइप के डिफरेंट टाइप के लोग, डिफरेंट कास्ट, क्रीड, रिलीजन और डिफरेंट डायमेंशन से लोग आते हैं और साथ साथ रहते हैं। यहाँ ये भी ये प्लेस प्रोवाइड करता है जहाँ पर आप अपने आइडेंटिटी को स्केप कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग कास्ट से बिलोंग करते हैं या किसी टाइप से बिलोंग करते हैं तो आपकी आइडेंटिटी वहाँ मैटर नहीं करती, आप अपने आइडेंटिटी को पूरी तरह से भूल चुके होते हैं। और इसलिए क्या होता है कि यहाँ पर बहुत रोल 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 कन्फ्यूजन होता है कि किसकी क्या, किसका क्या रोल है। जब रोल कन्फ्यूजन होता है उसमें क्या होता है, कन्फ्लिक्ट भी स्टार्ट हो जाते हैं कभी कभी। तो ये सब चीज़ें क्या कर, एक Behavioural Aspect को शो करती हैं, कैसे कि साइज़ ऑफ द सिटी या फिर नेचर ऑफ द सिटी कैसे एक Behavioural Aspect को उसको डील करती है। तो ये क्या है कि ये जो अप्रोच है it is based on the behavioural approach. जो Behavioural अप्रोच है बेस्ड ऑन Behavioural अप्रोच, तो Behavioural के अप्रोच पे बेस्ड कई थियरीज propound की गई। ऐसी थियरीज को बोला जाता है Theory of Social Change. तो ऐसे थियरीज को Theory of Social Change कहा जाता है। तो हम लोग कुछ देखते हैं Theory of Social Change उनका कहना क्या है। Theory of Social Change है ये बताती हैं कि रूरल पॉपुलेशन शिफ्ट होती है अर्बन एरियाज की तरफ, तो उसमें सोसाइटी, सोसाइटी या जो सोशल ग्रुप्स होते हैं उनके बिहेवियर में भी चेंज आता है। जब एक रूरल सोसाइटी अर्बन सोसाइटी में चेंज होती है तो उनके बिहेवियर में, वे ऑफ लाइफ में भी चेंज आता है। और वो, वो जैसे कि रूरल सोसाइटी जो होती है बहुत ट्रेडिशनल सोसाइटी होती है, यहाँ पर सेंस ऑफ कम्युनिटी होता है, बिलोंगिंगनेस होती है, और जो स्ट्रक्चर होते हैं बहुत रिजिड होते हैं। तो नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ ऐसा माना जाता है कि बहुत रिप्रेसिव होते हैं, और बहुत सोसाइटी बहुत, बहुत सेंस ऑफ बहुत कंसोलिडेटेड होती है। जबकि अर्बन एरियाज का होते हैं वहाँ वे ऑफ लाइफ बहुत ज़्यादा इंडिविजुअलिज्म होता है, यहाँ पर कलेक्टिविज्म होता है। यहाँ पर सोसाइटी का जो कलेक्टिव विल होता है, कलेक्टिव विल के अगेंस्ट कोई जाता है तो उसको बाइकआउट किया जाता है। यहाँ पर इंडिविजुअलिज्म जाता है, इंडिविजुअल की वैल्यू, उसके राइट्स ज़्यादा मैटर करते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, इंटरडिपेंडेंस होता है। यहाँ पर क्या होता है, हर एक इंडिविजुअल अपने आप में या हर एक इंडिविजुअल या सोशल यूनिट जो है अपने आप में सेल्फ सस्टेनिंग होती है। जबकि इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंटरडिपेंडेंस होता है। तो और जब इंटरडिपेंडेंस होता है तो एक ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी होती है इनकी, इनके बीच में, यहाँ के इंडिविजुअल या इसके डिफरेंट सोशल यूनिट के बीच में एक ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी होती है। यहाँ पर जो सॉलिडरिटी होती है मैकेनिकल सॉलिडरिटी होती है। और थोड़ा ये वाइब्रेंट होते हैं, ये, ये कॉस्मोपॉलिटन टाइप के होते हैं। यहाँ पर डाइवर्स सेट ऑफ पीपल रहते हैं। और जबकि बहुत ज़्यादा होमोजेनिटी पाई जाती है जो विलेज या रूरल सिस्टम होता है, ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ जो होती हैं। तो एक सोसाइटी का इवोल्यूशन कैसे होता है, ये अप्रोच अडॉप्ट किया जाता है सोशोलॉजिकल, सोशोलॉजी जो सॉरी सोशल चेंज की थियरी द्वारा। तो जो सोसाइटी है अर्बन एरियाज़ में उसकी करेक्टरिस्टिक क्या होती है, यहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, रोल डिफ्रेंसिएशन होता है, डिवीजन ऑफ लेबर होता है, और टेक्नोलॉजी, Technological चेंज, चेंज भी क्या करती है, सोशल एस्पेक्ट को चेंज करती है। तो ये सब चीज़ें क्या करती हैं, industrialisation, role differentiation, division of labour, technology, ये सो, सोशल चेंज लाती हैं।
और जिससे क्या होता है, सोसाइटी क्या होती है, वो रूरल, रूरल सोसाइटी से अर्बन सोसाइटी में ट्रांसफॉर्म होती है। तो कुछ मेजर थ्योरीज हैं, तो जैसे evolutionary theory of sociological change, specially urbanisation देखते हैं, तो जो अगर हम सोशोलॉजी में जो Evolutionary theory है वो काम्टे हो गए, स्पेंसर हो गए और पैरेटो हो गए, इनके द्वारा ले डाउन किया गया। अच्छा, इनका आर्गूमेंट ये होता है कि सोसाइटी जो है वो मूव करती है एक लीनियर डायरेक्शन में, from simple to more complex structure में चेंज होती है। तो अर्बन सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ की सोशल, सोशल कंडीशन अलग होती है, यहाँ की इकोनॉमिक कंडीशन अलग होती है, यहाँ का पॉलिटिकल कंडीशंस अलग होते हैं, यहाँ का साइकोलॉजिकल कंडीशन अलग होते हैं। तो हर चीज़ अलग होता है एज रूरल एरिया से जो अर्बन एरियाज का हर हर एक पैरामीटर पे, और बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता जाता है। इनका आर्गूमेंट ये है कि जो URBANISATION है एक इनवाइटेबल और नेचुरल प्रोसेस है, और जो चेंज होता है वो ग्रेजुअल और कंटिन्यूअस होता है। चेंज एक सब सिक्वेंशियल वे में होता है और काफ़ी स्टेज वाइज स्टेज होता है, और सभी सक्सेसिव स्टेजेस में क्या होता है, ये चेंजेस जो होते हैं वो पीछे वाले स्टेज से हायर होते हैं। जैसे एक टाउन होगा, उसके बाद का सिटी होगा, मेट्रोपॉलिटन होगा, तो ये जो चेंज देखा जाता है, चेंज करता है कि जो नीचे वाले प्लेसेस होते हैं उनसे अपग्रेडेड वर्जन होते हैं। That mean यहाँ के सोशल, सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कल्चर इनसे बहुत हाई स्टैंडर्ड का होंगे, ये इस, इससे हाई स्टैंडर्ड का होगा, ये इससे हाई स्टैंडर्ड का होगा। तो इस तरीके से एक इवोल्यूशन, इवोल्यूशन देखा जाता है। जो इवोल्यूशन होता है प्रोग्रेसिव होता है। Stages of change are non reversible, जो स्टेजेस ऑफ चेंज होते हैं वो नॉन रिवर्सिबल माने जाते हैं इस थ्योरी के हिसाब से। और जो फोर्सेस ऑफ चेंज होते हैं वो इनहेरेंट होते हैं, वो सिस्टम में इनहेरेंट होते हैं। इनका ये मानना है कि सिटी आप ऑटोनोमसली ग्रो करती है, इसका कोई डिपेंडेंट वेरिएबल नहीं होता, बाहर डिपेंडेंट नहीं होता है, इनका ये मानना है। तो ये जो चेंज होता है, जो, जो कोई एक प्लेस, कोई एक प्लेस में जो URBANISATION हो रहा है वो वहाँ उसी अर्बन सिस्टम में ही या उसी प्लेस में, उसी प्लेस सिस्टम में ही इनहेरेंट है। तो सिंपली ये मीन्स कि मतलब कि कोई एक प्लेस पहले रूरल एरिया था, फिर ओवर टाइम क्या हुआ, उसमें चेंज आया है, और वही एरिया क्या है कि अर्बन सिस्टम में चेंज हो गया है। तो रूरल सिस्टम अर्बन सिस्टम में चेंज हो गया है। बहुत ज़्यादा अदर फैक्टर एक्सोजीनस फैक्टर पर नहीं डिपेंड करता है। जो URBANISATION एक इंडोजीनस इंडोजेनस प्रोसेस है, वो रूरल एरिया से अर्बन एरिया में इंडोजीनसली ट्रांसफॉर्म हो जाता है, कोई एक्सोजीनस फैक्टर पर डिपेंड नहीं करता है, याद रखना है। और फिर जो स्टेजेस होते हैं वही नॉन रिवर्सिबल होते हैं, जो फैक्टर्स होते हैं वो इनहेरेंट होते हैं, और जो डायरेक्शन ऑफ चेंज होता है वो सिंपल से कॉम्प्लेक्स की तरफ होता है, होमोजेनिटी से हेट्रोजेनिटी की तरफ होता है, from unidirectional to the differentiated in form and function में। तो एक यूनि, यूनी डिफरेंशिएटेड से लेकर अर्बन सिस्टम, रूरल सिस्टम बहुत यूनी डिफरेंशिएटेड होता है, बहुत डिफरेंशिएशन नहीं होता है, वो बहुत मोनोलिथिक होता है, same, same culture same economy और लोगों का इतना इंटरडिपेंडेंस नहीं होता है। जबकि जो अर्बन सिस्टम होता है बहुत ज़्यादा फॉर्म और फंक्शन में डिफ्रेंसिएशन देखा जाता है, फॉर्म अलग होते हैं, फंक्शन अलग होते हैं, बहुत डिफ्रेंसिएशन देखा जाता है। और सभी सोसाइटी क्या होती हैं, सभी सोसाइटी क्या होती है कि यही सेम स्टेज से पास थ्रू होती है फॉर URBANISATION. तो इसमें हम लोग देख सकते हैं कि ज्योग्राफी का कंट्रीब्यूशन क्या है Evolutionary theory में। तो Evolutionary theory में जैसे ग्रिफिथ टेलर का जो क्लासिफिकेशन ऑफ सिटीज़ है वो एक वो एक इवोल्यूशनरी कंसेप्ट को अडॉप्ट करता है। उनके हिसाब से सिटीज़ का छः स्टेज होता है। पहला सब सब इन्फेंटाइल स्टेज, दूसरा इन्फेंटाइल स्टेज, तीसरा जुवेनाइल स्टेज, फिर एडोलसेंट स्टेज, फिर अर्ली मैच्योरिटी, फिर मैच्योरिटी। फिर और फिर ममफोर्ड ने भी, लेविस ममफोर्ड ने भी छः स्टेजेस ऑफ सिटी दिया, वो भी एक इवोल्यूशनरी पैटर्न को फॉलो करता है। इयोपोलिस, पोलिस, मेट्रोपोलिस, मेगालोपोलिस, टेरेनोपोलिस और नेक्रोपोलिस। तो ये था हम लोग का Evolutionary theory. फिर आता है फंक्शनलिस्ट थ्योरी, सोशल चेंज की फंक्शनलिस्ट थ्योरी। अगर इनका सोशोलॉजिकल आर्गूमेंट देखें तो इसमें बेसिकली डर्खीम हो गए और पियर्सन हो गए, इनका कंट्रीब्यूशन था। इनके हिसाब से सोसाइटी होती है वो हमेशा एक स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम में होती है। जब कोई चेंज उसमें होता है, किसी एक पार्ट में सोसाइटी का होता है, तो वो क्या होता है, एडजस्टमेंट लाती है। और जब एडजस्टमेंट लाती है तो उससे क्या होता है, इक्विलिब्रियम कंप्रोमाइज़ होता है और दूसरा इक्विलिब्रियम सेट होता है। तो और दूसरा इक्विलिब्रियम तभी सेट होता है जब जो चेंज है उसमें काफ़ी रैपिडिटी हो, बस चेंज होकर ख़त्म ना हो जाए, चेंज कंटिन्यूअस हो, काफ़ी रैपिड चेंज हो, तब क्या होता है, सोशल ऑर्डर में चेंज आता है। तो URBANISATION क्या है, URBANISATION जो एक सोशल ऑर्डर में चेंज है, एक रूरल सोसाइटी है, रूरल सोसाइटी अपने आप में इक्विलिब्रियम में होती है। जब उसके ऑर्डर में चेंज आता है, लोग क्या होते हैं कि नाम से, जैसे अगर सोशोलॉजिकल सोशोलॉजिकल चेंज की बात करें तो सोशोलॉजिकल चेंज की बात करें, फॉर एग्जाम्पल कोई रूरल सोसाइटी जब उसके नाम को चैलेंज किया जाने लग, जाने लगता है, जब उसके नाम को चैलेंज किया जाने लगता है और लोग बहुत ज़्यादा इंडिविजुअल राइट और और फ्रीडम व्रीडम की डिमांड करते हैं ताकि जो जो सोशल जो जो सोशल प्रेशर है उसको उस उससे रिलीव किया जा, अपने आप को रिलीव किया जा सके, तब क्या होता है उसके नाम और वैल्यूज़ क्वेश्चन में जाती हैं, तो एक सो, सोशल चेंज आता है। इकोनॉमिक चेंज क्या आता है, जब क्या होता है कि जो बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ जाती है और लैंड जो होते हैं, जो एग्रीकल्चर लैंड होते हैं वो सेटलमेंट में चेंज हो जाते हैं, तो उस, उस क्या होता है कि वहाँ की इकोनॉमिक नेचर चेंज हो जाता है। अब लोग क्या होते हैं, other means other means of other other means में अदर अदर इकोनॉमिक प्रोसेस में इन्वॉल्व हो जाते हैं, अदर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो इस टाइप से उसके इकोनॉमिक स्ट्रक्चर में चेंज आता है, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में चेंज आता है। अभी तक जो रूरल, अब इतना बड़ा पॉपुलेशन हो जाने का क्या होता है, काफ़ी अच्छी इंस्टीट्यूशन डेवलप किए जाते हैं, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म डेवलप किया जाता है ताकि उस अर्बन सिस्टम को कंट्रोल किया जा सके। तो इस तरीके से क्या होता है कि एक रैपिड चेंज आता है हर एक डायमेंशन में, और रैपिड चेंज करता है पूरे ऑर्डर को चेंज करता था। सोसाइटी का एक, एक रूरल ऑर्डर था, अब क्या होता है अर्बन ऑर्डर में चेंज हो जाता है। तो इनका यही मानना था। URBANISATION का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, ये एक sociology sociological point of view है। URBANISATION का ये मानना है जो सिटीज़ होती हैं, सिंस ये फंक्शनलिस्ट अप्रोच है कि फंक्शन डिपेंडेंट होता है कि हर एक चीज़ का अपना एक फंक्शन होता है, वह सिटीज़ के भी डिफरेंट पार्ट होते हैं और सिटीज़ एज ए होल क्या होते हैं कि ये एक फंक्शन सर्व करती हैं सोसाइटी का। और इनके साथ साथ इसके डिसफंक्शंस भी होते हैं। जो फंक्शनलिस्ट होते हैं वो डिफर करते हैं किसी एक जो अर्बन सिस्टम होते हैं उसके मेरिट और डिसएडवांटेजेस में डिफर करते हैं। कुछ लोग बोलते हैं इसके डिसएडवांटेजेस ज़्यादा होते हैं, कुछ लोग बोलते हैं मेरिट ज़्यादा होती हैं, लेकिन ओवरऑल अर्बन सिस्टम का भी कुछ फंक्शन होता है, सोसाइटी में कुछ पर्टिकुलर फंक्शन होता है। फॉर एग्जांपल रूरल एरिया का फंक्शन ये होता है कि वो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व रहे, और अर्बन एरिया का फंक्शन होता है कि वो सेकेंडरी, टर्सरी, क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ को भी कैरी आउट करे। तो एक फंक्शनल डिफरेंस डिफरेंस होता है रूरल और अर्बन सोसाइटीज़ में, तो और उसमें डिफर भी करते हैं। अच्छा, इस इसके रिगार्डिंग क्या है कि ज्योग्राफी में जो थ्योरीज दी गई हैं, तो अठारह सत्तासी में जर्मन सोशोलॉजिस्ट थे Ferdinand टॉनी। Ferdinand टॉनी का ये मानना था कि सोसाइटी होती है वो स्मॉल, रूरल और ट्रेडिशनल कल्चर से चेंज होती है लार्जर अर्बन और इंडस्ट्रियल सेटिंग। कहाँ से? स्मॉल, रूरल और ट्रेडिशनल कल्चर से लार्जर अर्बन और इंडस्ट्रियल सेटिंग में चेंज होती है। जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज, इनके हिसाब से जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ होती हैं वहाँ सेंस ऑफ कम्युनिटी होती है, इसे बोला जाता है जेमीन सॉफ्ट। तो ये जो सेंस ऑफ कम्युनिटी होती है, it means कि काफ़ी क्लोज और स्ट्रॉन्ग टाई होता है based on family, kinship, lineage और ट्राइब। तो जो इनिशियल सोसाइटी होती हैं तो वो क्या होती है कि उनमें एक सेंस ऑफ कम्युनिटी होता है, स्ट्रॉन्ग टाइज होती हैं बेस्ड ऑन फैमिली रिलेशन पे, किनशिप पे, लीनेज और ट्राइब के बेसिस पे। जबकि वो जो अर्बन सोसाइटीज़ होती हैं उनमें ये सब जो टाइज होते हैं वो वो ढीले हो जाते हैं, और इससे क्या होता है कि सोसाइटी में बहुत ब्रेकडाउन आ जाता है और लोग बहुत इंडिविजुअलिस्ट हो जाते हैं, वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट और अपने बारे में सोचते हैं। लेकिन इंटरडिपेंडेंस एक होता है, जो इंटरडिपेंडेंस होता है वो बहुत ट्रांजैक्शनल होता है, ना कि based on sense of community के बेस पे नहीं, ज़्यादा ट्रांजैक्शनल होता है। एक बहुत इनफॉर्मल इंटरेक्शन होता है लोगों के अंदर, सॉरी फॉर्मल इंटरेक्शन होता है, इनफॉर्मल इंटरेक्शन नहीं होता है, बहुत फॉर्मल इंटरेक्शन होता है। तो ऐसे कंडीशन जब ये जो सेंस ऑफ कम्युनिटी ब्रेकडाउन हो जाती है तो उसे इन्होंने बोला कि ये जेसाल सॉफ्ट, तो जेमीन सॉफ्ट और जेसाल सॉफ्ट का कंसेप्ट दिया था उन्होंने। उसके बाद इमिल इमिल डर्खीम आते हैं। इमिल डर्खीम ने भी अर्बन सिस्टम की स्टडी किया। उनके हिसाब से जो स्मॉल और रूरल सोसाइटीज़ होती हैं, जो इनिशियल सोसाइटीज़ होती हैं, स्मॉल एंड रूरल सोसाइटीज़ होती हैं, वहाँ पर मैकेनिकल सॉलिडारिटी होती है। जो मैकेनिकल सॉलिडारिटी होती है तो क्या होती है कि मैकेनिकल सॉलिडारिटी मीन्स कि जो जो मीन्स रिलेशनशिप होते हैं वो सिमिलिट्यूड के बेसिस पे होते हैं, सिमिलरिटी के बेसिस पे, मीन्स कि जो एक नाम को फॉलो करने वाला, तो एक होमोजिनिटी पाई जाती है, होमोजिनिटी पाई जाती है और उस होमोजीनस पॉइंट पॉइंट को, चाहे वो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू हो, चाहे सोशोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू हो, उसको हर कोई एडहर करता है। तो सॉलिडारिटी जो होती है किसी एक वैल्यू, नाम या प्रिंसिपल के रिगार्डिंग होती है और सभी कोई उसको एडहर करता है। ये सॉलिडारिटी किसी एक इन किसी एक होमोजीनस पॉइंट पे होती है और हर कोई उसको एडहर करता है। जो उसको एडहर नहीं करता है, जो उस नाम को वैल्यू, जो रूल को वैलिड करता है, वो क्या होता है कि उसको बाइकआउट किया जाता है। इस तरीके से क्या होता है कि ये एक बहुत होमोजीनस सोसाइटी होती है और यहाँ पर इंडिविजुअल का फ्रीडम नहीं होता है, इंडिविजुअल फ्रीडम स्टाइफल होता है।
जो लार्जर अर्बन सिस्टम होते हैं वो वहाँ पर ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी, वहाँ सॉलिडारिटी इंटरडिपेंडेंस से होती है, ना कि सिमिलिट्यूड से, इंटरडिपेंडेंस। और हर कोई अपनी डिफ्रेंशिएटेड रोल होता है, हर किसी का अपना डिफ्रेंशिएटेड रोल होता है, और सिंस की रोल डिफ्रेंशिएशन होता है और, और डिवीजन ऑफ लेबर होता है, तो हर कोई क्या होता है कि अपने आप को अपने अपने नीड्स और अपने अपने सर्वाइवल को फुलफिल करने के लिए दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है। तो हर किसी की अपनी वैल्यू होती है, इंडिविजुअलिज्म होता है। तो इससे क्या होता है कि जो सोसाइटी होती है, सोसाइटी बहुत ज़्यादा इसमें हर इंडिविजुअल फ्रीडम एंजॉय किया जा सकता है। तो वही यहाँ ये स्टेम करता है, जो ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी है स्टेम करता है डिवीजन ऑफ लेबर से। और लोग क्या होता है, जो रूल्स होते हैं या क्लासेस होते हैं उनके बीच इंटरडिपेंडेंस होता है। तो यहाँ पर क्रिएटिविटी और टॉलरेंस होती है डाइवर्सिटी को, और यहाँ पर जो लॉज बनाए जाते हैं वो रिफॉर्मेटिव होते हैं, ना कि रिग्रेसिव होते हैं, जैसे कि रिग्रेसिव या फिर रिट्रीब्यूटिव होते हैं लाइक द रूरल एरियाज। तो इस तरीके से स्मॉल रूरल सोसाइटीज़ में मैकेनिकल सॉलिडारिटी होती है और लार्जर अर्बन सोसाइटीज़ में ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी होती है। फिर Conflict theory हो गया, अब देखते हैं Conflict theory. तो ये कौन सी थ्योरी थी? ये थी ये थी हम लोग का सॉरी हाँ Functionalist theory. अब देखते हैं Conflict theory. जो Conflict theory है ये मार्क्स और एंगल के आर्गूमेंट पे बेस्ड है। इनका ये मानना था, इनका सोशोलॉजिकल आर्गूमेंट ये था कि जो इंडिविजुअल होते हैं और उनके ग्रुप्स होते हैं वो फाइट करते हैं to maximise their benefit. Society हमेशा कांस्टेंट स्टेट ऑफ डिसइक्विलिब्रियम में होती है। URBANISATION पे जो आर्गूमेंट है इनका कि सिटीज़ जो होती हैं वो पॉलिटिकल और इकोनॉमिक एलीट के द्वारा रन की जाती हैं। ये क्या करते हैं, ये यूज़ करते हैं रिसोर्सेज को अपने अपने पोजीशन को इनरिच करने के लिए और जो रिसोर्स और रिसोर्सेज को एक्सप्लॉयट करने के लिए। जो क्लास डिवीजन हो, सिटी में क्लास डिवीजन देखा जाता है, जो क्लास डिवीजन होता है वो कंफ्लिक्ट क्रिएट करता है ऑन नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ पे। तो Geography में पॉलिटिकल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टिव जब अडॉप्ट किया जाता है लगभग रिलेवेंस डिबेट के बाद, मीन्स रेडिकल Geography जो स्टार्ट होती है Geography में, तो ये इस प्रोस्पेक्टिव से Conflict theory के प्रोस्पेक्ट अप्रोच से Geography में URBANISATION को समझा जाने लगा। इनमें जैसे कि David Harvey ने सबसे पहले स्टडी ऑफ बाल्टीमोर सिटी के स्टडी किया था, उसमें इन्होंने ये प्रोस्पेक्टिव अडॉप्ट किया और बाद में इन्होंने सिटीज़ एंड सोशल जस्टिस की किताबें लिखी और concept of right to city इन्होंने इसी डायमेंशन से दिया। फिर और थ्योरीज हैं, जैसे हो गया economic theory of social change, कैसे इकोनॉमिक चेंजेस क्या होते हैं वो रूरल एरिया से अर्बन एरिया की तरफ ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो Economic theory ये बोलती है कि जो रूरल एरिया जो होते हैं वहाँ पर एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन आता है, एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन जब आता है तो सरप्लस जनरेट होता है, जब सरप्लस जनरेट होता है तो क्या होता है, तो इस इस जब सरप्लस जनरेट होता है तो क्या होता है, कुछ लोग वहाँ से रूरल रूरल एरिया से डिस्चार्ज होते हैं, वो जाके सेकेंडरी और टर्सरी एक्टिविटीज़ में काम करते हैं और इससे इस तरीके से URBANISATION स्टार्ट हो जाता है। फिर Technological theory है कि टेक्नोलॉजिकल चेंज आते हैं तो वो सोशल स्ट्रक्चर में चेंज लाते हैं, और जब सोशल स्ट्रक्चर चेंज होता है तो सोसाइटी क्या होती है, रूरल से अर्बन तरफ माइग्रेट करती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरीज थी और हम लोग देखें URBANISATION क्या था। अब आगे हम लोग देखेंगे कुछ थ्योरीज हैं URBANISATION का, specially dealing with the developed and developing countries के बीच में चेंजेस डिफरेंसेस क्या होते हैं, उसको हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। Thank you, thank you very much.